Welcome to Study Channel, मेरा नाम है Mohammad Qaiser. एक इंपॉर्टेंट अपडेट है आप सभी छात्रों के लिए जो TGT PGT परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं। आज यूपी शिक्षा सेवा चयन आयोग से एक इंपॉर्टेंट अपडेट निकल कर आई है अध्यक्ष की नियुक्ति को लेकर। आज अपडेट ये मिल रही है दोस्तों कि जो अध्यक्ष की नियुक्ति है ये 15 अगस्त तक कर ली जाएगी। तो एक राहत की खबर है कि 15 अगस्त तक नए अध्यक्ष नए शिक्षा सेवा चयन आयोग को मिल जाएंगे, उसके बाद भर्तियों पर काम शुरू हो जाएगा। सितंबर में भर्तियों पर कार्रवाई शुरू हो जाएगी। सबसे पहले लंबित परीक्षाएं होंगी, आपको पता है। तो असिस्टेंट प्रोफेसर का एग्जाम अक्टूबर नवंबर तक और उसके बाद फिर 2022 की TGT PGT का नंबर आएगा। दिसंबर तक परीक्षा होने की संभावना है। डिले हुआ तो 2025 भी हो सकता है, लेकिन 2025 का जनवरी फरवरी आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं, इससे ज़्यादा डिले नहीं होगा। तो ऑलरेडी डिले काफ़ी हो गया है, आप सबको पता है। 2022 में फॉर्म भराया था, दो साल का समय बीत गया, अभी तक परीक्षा तारीखों के बारे में पता तक नहीं है। लेकिन अब शिक्षा सेवा चयन आयोग के अध्यक्ष की नियुक्ति होने जा रही है, ऐसी जानकारी निकल कर आई है। और यदि अगस्त में आ जाते हैं अध्यक्ष साहब तो सितंबर में कार्रवाई 100% शुरू हो जाएगी। अक्टूबर नवंबर तक असिस्टेंट प्रोफेसर और फिर दिसंबर से जनवरी लास्ट फरवरी आप मानकर चलिए TGT PGT की परीक्षा हो जाएगी और फिर नई भर्तियों को लेकर भी काम शुरू होगा। एक नई TGT PGT की भर्ती को लेकर चर्चाएं हैं दस हज़ार के आसपास पदों पर। तो आप यदि नई भर्ती की तैयारी में इंटरेस्टेड हैं तो पढ़ाई आप करते रहिएगा। नई भर्ती में कुछ अहम बदलाव भी होंगे, जैसे नई भर्ती में जीएस के साथ आपका विषय भी पूछा जाएगा टीजीटी और पीजीटी दोनों में, ठीक है। इंटरव्यू टीजीटी में पहले भी नहीं था, अभी भी नहीं है। पीजीटी में इंटरव्यू हालांकि होगा, ठीक है। साथ ही साथ जो सबसे बड़ा बदलाव है वो ये होने जा रहा है दोस्तों कि अब पीजीटी में बीएड भी मांगा जाएगा। ये अपडेट निकल कर आ गई है कि पीजीटी में अब बीएड मांगा जाएगा, तो इसको लेकर आप तैयार रहिएगा, ठीक है। सी टेट यूपी टेट को लेकर जो हल्ला मचा हुआ है इसको लेकर आप बिल्कुल भी परेशान मत होइए, कोई भी टेट आपकी परीक्षा में लागू नहीं होगा। आयु सीमा को लेकर बहुत सारे बच्चे पूछते हैं, आयु सीमा को लेकर अभी कोई भी बदलाव नहीं है, ठीक है। कोई नियमावली ऐसी नहीं है जिसमें बताया जा रहा हो कि आयु सीमा कम की जा रही है, पैंतीस साल या चालीस साल, ऐसा कुछ भी नहीं है। तो जो पहले आयु सीमा थी, यानी कि कोई भी अपर एज लिमिट का टेंशन होता ही नहीं है TGT PGT में, तो वही अभी फ़िलहाल की कंडीशन में बना हुआ है, ठीक है। बात कर लेते हैं यूपीपीएससी का। तो एलटी ग्रेड की भर्ती भी होनी है। जैसे ही बीएड की समकक्ष अर्हता को क्लियर किया जाएगा तो एलटी ग्रेड की भर्ती निकलेगी। यहाँ पर भी दोस्तों जो प्रवक्ता वाली भर्ती है उसमें पीजीटी अब मांगा जाएगा, ये जानकारी निकल कर आ गई है, ठीक है। और प्री मेंस होगा, ये आप मान कर चलिएगा एलटी ग्रेड में। जीएस यहाँ पर पहले भी आता था एलटी ग्रेड में, लेकिन अब प्री मेंस का कॉन्सेप्ट आ रहा है। दस हज़ार के आसपास एलटी ग्रेड भर्ती की भी पूरी पूरी उम्मीद है समकक्ष अर्हता देखना होगा कितना समय और लगता है, जब क्लियर होगा तो ये विज्ञापन जारी किया जाएगा। यूपीपीएससी के अध्यक्ष साहब बिल्कुल ये क्लियर कर चुके हैं कि अब हम किसी भी भर्ती को एक चरण में कंप्लीट नहीं करेंगे। तो यदि इंटरव्यू नहीं है तो प्री मेंस होना है, तो एलटी ग्रेड में प्री मेंस होगा, यहाँ पर इंटरव्यू नहीं है, जैसे प्रवक्ता में इंटरव्यू है, ठीक है। और साथ ही साथ ऐसी भर्तियाँ जहाँ पर कुछ टाइपिंग टेस्ट वगैरह होता है, शॉर्ट हैंड होता है, वहाँ पर एक एग्ज़ाम हो सकता है, क्योंकि यहाँ पर चरण दो हो गए। लेकिन जहाँ पर इंटरव्यू भी नहीं है, कोई स्किल टेस्ट नहीं है, तो वहाँ पर प्री मेंस होना है। खंड शिक्षा अधिकारी के भी 89 पदों का अधियाचन यूपीपीएससी को मिला हुआ था, लेकिन ये भर्ती भी अभी फंस गई है क्योंकि समकक्ष अर्हता वाला मामला यहाँ पर भी है। पत्र भेजा गया है शासन के पास, देखते हैं कब तक ये मामला क्लियर होता है। तो एक बीईओ की भर्ती भी देखने को मिलेगी, हालांकि पद कम है, 89 ही पोस्ट हैं, लेकिन अब जो है वो मैं आपको बता सकता हूं और इस संबंध में आगे और भी कोई अपडेट आएगी सूचना दिया जाएगा। जुड़े रहिएगा हमारे साथ, वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारे साथ बने रहिए। Thanks for watching.